Sun Pharma, Taro Pharma, Doctor Reddy's, Lupin, Torrent Pharma, इन सब का ही किसी ना किसी हद तक एक्सपोजर है Israel में, या तो उनके बिजनेस की लोकेशन की वजह से या फिर एक्सपोर्ट्स की वजह से। आईटी की बड़ी कंपनियां जैसे कि टीसीएस, इन्फोसिस, टेक महिंद्रा और विप्रो ने या तो एक्विजिशन की है या इन्वेस्टमेंट की है Israel में, और टेल अवीव में एसबीआई की अपनी ब्रांच है। एक्सपर्ट्स के अनुसार अभी तक इंडिया की स्टॉक मार्केट्स इस युद्ध के दौरान भी मजबूत हैं। अब जहां तक ट्रेड का सवाल है, इंडिया और Israel का टोटल ट्रेड कम से कम 8 बिलियन डॉलर है अब तक। अप्रैल और जून के बीच भारत के Israel को जो एक्सपोर्ट्स थे वो 1.4 बिलियन डॉलर्स थे और इंपोर्ट्स Israel से 0.9 बिलियन डॉलर्स पर थे। ऐसे युद्ध के दौर में एक्सपोर्टर्स को बीमा और शिपिंग के लिए ज़्यादा रकम चुकानी पड़ती है, लेकिन एनालिस्ट का मानना है कि जब तक युद्ध में और तेज़ी नहीं आती, भारत पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा।